नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज हम Ancient and Medieval Indian Political Thought के यूनिट टू, जो कि मनु और उनके साहित्य मनु स्मृति को डेडिकेटेड है, और इस यूनिट को आज हम करने जा रहे हैं अपने लेक्चर के माध्यम से। तो मनु, आप जैसे कि आप सबने कई बार ये नाम सुना होगा मनुस्मृति, यहाँ पे ये समझना ज़रूरी है कि जो मनु है वह एक व्यक्ति भी हो सकते हैं, एक व्यक्ति भी हो सकते हैं, वह एक परंपरा भी हो सकती है। ठीक है, जो एक परंपरा जिसमें लगभग जितने जितने स्कॉलर्स थे, पंडित थे, उन सबने अपना अपना कंट्रीब्यूशन या फिर अपना अपना योगदान दिया। तो हो सकता है कि ये जो मनु है एक परंपरा भी हो सकती है और एक ट्रेडिशन भी हो सकती है। तो ये जो स्मृति है, ये जो स्मृति है वो धर्मशास्त्र ट्रेडिशन के अंदर आता है, धर्मशास्त्र, और सबसे प्रमुख और सबसे पहली स्मृतियों में से एक है। और ऐसा माना भी जाता है कि जो मनु है वो पृथ्वी पर सबसे पहले प्राणी थे, पहले प्राणी थे, पहले राजा थे। और इनको जो मनुस्मृति का जो ज्ञान है वो डायरेक्ट लॉर्ड ब्रह्मा ने दिया था, ब्रह्मा से इनको ये ज्ञान मिला था। अब देखिए, एक दो बातें यहाँ पे आपको जानने और समझने के लिए बहुत जरूरी है कि देखिए जो मनुस्मृति है, मनुस्मृति हम तीन चार स्वरूप में हम पढ़ेंगे। मनुस्मृति एक आचार संहिता के रूप में कार्य करती है। आपका आचार कैसा होना चाहिए, आपका व्यवहार कैसा होना चाहिए, ठीक है। और दूसरा, आप कैसे अपनी कर्तव्यों, अपने दैनिक जीवन में आप अपना कैसे निर्वाह करेंगे जिससे कि आपको मोक्ष मिलेगा, ठीक है, ठीक है। आप अपने कार्य को करते हुए कैसे अपने मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं। तो ये मनुस्मृति का कोर है, आचार व्यवहार और कैसे आप एक मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं, वो सनातन ज्ञान को कैसे प्राप्त कर सकते हैं, ये इसके केंद्र के विषय है। तो यहाँ पे जो मनु है वो उपदेश देने की कोशिश कर रहे हैं। मनुस्मृति क्या कर रही है, उपदेश देने की कोशिश कर रही है कि ऐसा करोगे तो ऐसा भला होगा, और जाने अनजाने में अगर कोई पाप हो जाता है तो हम उससे कैसे बचें, वो क्या पश्चाताप है, क्या हम कर सकते हैं। तो एक तरह से ये एडवाइजरी का रोल प्ले करती है, एक दिशा देती है कि इस तरीके से हिंदू समाज या फिर जो एंशंट, जो प्राचीन समाज है वो इस तरीके से अपना दैनिक क्रियाएं हैं, दैनिक लेन देन है, अपना सामाजिक जीवन इस तरीके से निर्वाह करना है।
अब देखिए, यहाँ पे मनुस्मृति को हमें पढ़ना इसलिए आवश्यक हो जाता है कि यदि अगर हम भारत के इतिहास को देखें तो नो डाउट भारत का जो भूतकाल रहा है उसको समझने के लिए मनुस्मृति एक महत्वपूर्ण पुस्तक है, ठीक है। दूसरा बात, मनुस्मृति या मनु के जितने भी कानून हैं वो कभी भी भारत में पूर्ण रूप से लागू नहीं हुए। राजाओं ने अपने अपने परिवेश, अपने अपने भौगोलिक सीमाओं के आधार पे, अपने उत्पादन के संसाधन के उपलब्धता पर अपने अपने हिसाब से इस नियम को पालन करें। तो कई बार हमको देखने को मिलता है कि मनु महिलाओं के लिए एक तरफ ऐसा बात कह रहे हैं और दूसरी तरफ उसको कंट्रोल करने की बात कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे महिलाओं के बारे में आप सबने एक श्लोक सुना होगा दैनिक जीवन में कि यत्र नारी पूजयन्ते रमन्ते तस्य देवता, जहाँ पे महिलाओं की पूजा हो, जहाँ पे महिलाओं का सम्मान होता है वहीं पे ईश्वर या देवता का वास होता है। और वहीं पे दूसरी ओर मनुस्मृति में ये भी कहा गया है कि महिलाओं को कंट्रोल करा जाना चाहिए, महिलाओं को सीमित रखा जाना चाहिए, महिलाओं के ये ये गुण धर्म होने चाहिए, इस तरीके से महिलाओं को आ, नाम रखना चाहिए, क्योंकि नाम रखने से लेकर किस तरीके से उनका जीवन को संदर्भित करना है, उनको संरचित करना है, वो सब मनुस्मृति में लिखा हो। वहीं पे हम देखेंगे शूद्रों के बारे में लिखा हुआ है, किस तरीके से उन उनके साथ व्यवहार करना चाहिए, आचार करना चाहिए, अतिथि जैसे घर पे आता है तो किस तरीके से अतिथि का सत्कार करना चाहिए, चाहे वो किसी भी वर्ण का हो। तो ये सब मनुस्मृति में व्याख्यान्वित है। दूसरा महत्वपूर्ण बात यह है कि जो मनुस्मृति है ये कोई देवीय आदेश नहीं है। ये मनु अपनी स्मृतियों के हिसाब से यह बताने की बात कर रहे हैं, अपने सिद्धांतों के हिसाब से ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आचार व्यवहार से कैसे आप स्वधर्म के माध्यम से कैसे मोक्ष पा सकते हैं। और देखिए, मनुस्मृति का जो कोर सिद्धांत है कि व्यक्ति को कैसे आध्यात्मिक बनाया जाए, कैसे वेद का मूल्य दिया जाए, कैसे व्यक्ति अपना स्वधर्म का पालन करते हुए मोक्ष को प्राप्त कर सकता है, किसी भी वर्ण का व्यक्ति क्यों ना हो। नो डाउट हमें ये देखने को मिलता है कि मनुस्मृति में वर्ण के हिसाब से व्यक्ति के कार्य, व्यक्ति के आचार, व्यक्ति के व्यवहार, व्यक्ति का स्वधर्म अलग अलग है।
अब अगर हम ये देखें, देखिए एंशिएंट टाइम में लगभग मनुस्मृति का जो टाइम पीरियड है लगभग आज से तीन हज़ार साल पहले, लगभग ढाई या तीन हज़ार साल पहले ये टेक्स्ट एग्जिस्ट में, एग्जिस्टेंस में आया, व्यवहार में आया या फिर प्रचलन में आया, मगर इसका कहीं पे भी पूर्ण रूप से लागू नहीं हुआ। दूसरा ये है कि देखिए एक अच्छे समाज को चलाने के लिए हमें कानून की जरूरत होती है। जैसे कानून का देखेंगे तो बहुत टाइम तक यही प्रचलित था कि एक आंख के बदले दूसरी आंख, कि अगर किसी ने मेरा बुरा करा है तो सेम उसका भी मैं, उसने मेरा हाथ काट दिया तो मैं भी उसका हाथ काट दूंगा। तो आई फॉर एन आई, ठीक है, आंख के बदले आंख, ऐसा न्याय का सिद्धांत था। मगर यहाँ पे देखिए मनु एक अलग स्वरूप में बात करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आप देखेंगे कि नो डाउट मनु, मनुस्मृति में जो ब्राह्मण है उसको एक उच्च स्थान पे रखा गया है, मगर दंड की श्रेणी में अगर हम देखें, अगर कोई मान लीजिए जैसे स्टीलिंग है, चोरी का अगर कोई करता है तो जैसे शूद्र है, अगर वो चोरी करता है तो उसको आठ गुना उसको दंड दिया जाएगा, ठीक है। वहीं पे अगर वैश्य है तो उसको सोलह गुना दंड दिया जाएगा, हर्जाना जो होगा उसको सोलह गुना, क्षत्रिय को बत्तीस गुना और ब्राह्मण को, ब्राह्मण को चौसठ गुना या फिर सौ गुना, इस तरीके से बात करा गया। देखिए न्याय में हमेशा एक जो न्याय के सिद्धांत जो आज भी एलएलबी कर रहे हैं या फिर जो सुप्रीम कोर्ट में अपना जज है, सुप्रीम कोर्ट है जो है, वो भी आज भी हमारी जो न्यायपालिका इस तरीके से डिलेमा में रहती है कि क्या हमको जो न्याय है वो जर्नल होना चाहिए, जनरलिस्टिक होना चाहिए या पर्टिकुलरिस्टिक होना चाहिए। कि पर्टिकुलरिस्ट होना चाहिए या जर्नलिस्ट होना चाहिए। कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखेंगे कि जर्नलिस्ट मतलब अगर कोई क्राइम करा है इन इनमें से किसी वर्ण ने भी, तो सेम सबको पनिशमेंट एक जैसा होना चाहिए, या पर्टिकुलरिस्ट कि हम उस उस व्यक्ति की यथा स्थिति को देखकर हम उसको न्याय दें। तो ये आज भी एक क्वेश्चन का विषय है या फिर डिलेमा में रहता है। तो इन सब चीजों को हमें समझना है। न्याय का कंसेप्शन क्या है मनुस्मृति में, मनुस्मृति है किसके बारे में, क्या ये संविधान है या फिर एक आचार व्यवहार कैसे स्वधर्म का पालन करने वाला एक पुस्तक है, ये चीज हमें समझ।
और दूसरा बात, ये जो स्मृतियाँ हैं, जितनी भी स्मृति हैं, याज्ञवल्क्य स्मृति है, नारद स्मृति है, ये हर 200 साल या 100 साल पे दोबारा लिखी जाती थी अपने कालखंड परिस्थिति को देखकर। ऐसा नहीं है कि कोई फिक्स्ड है, नो डाउट, मगर ये जितने भी सिद्धांत उठाते हैं, जितने भी सिद्धांतों को ये अपने आ, नीति निर्माण में या फिर आचार संहिता बनाने में उठाते, ये वेद और उपनिषद से ही उठाते, इसमें कोई डाउट नहीं है। और मनुस्मृति को हम हम सबको पढ़ने से एक ये फायदा होगा कि हम भारत के अतीत को हम जान सकते हैं, अतीत में किस तरीके की व्यवस्था थी उसको हम समझ सकते हैं। क्योंकि आ, भारत बेशक एक Political रूप से या फिर राजनीतिक रूप से एक नहीं था, मगर सांस्कृतिक रूप से भारत एक था और उस संस्कृति में हम मनु के सिद्धांतों को देख सकते हैं। और मनुस्मृति को समझने से हमें अतीत की किस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था थी, किस तरीके का नियमन था, वो उस चीज़ों को हम समझ सकते हैं। या किस तरीके की न्याय व्यवस्था थी मनु के समय, या फिर मनु किस तरीके की न्याय व्यवस्था की प्रतिपक्ष रखते हैं, किस तरीके की न्याय व्यवस्था होनी चाहिए इत्यादि। चलिए शुरू करते हैं। इंट्रो के बाद हम देख सकते हैं कि जो प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन है वो हम इतने इन महान विचारकों के सिद्धांतों या फिर स्मृतियों से हम समझ सकते हैं, जिसमें से मनु एक प्रमुख Indian philosopher, Indian administrator, political theorist के रूप में सामने आते हैं। क्योंकि देखिए मनु यहाँ पे एक चीज की बात नहीं कर रहे, यहाँ पे वो प्रशासन की भी बात कर रहे हैं, राजनीतिक की भी बात कर रहे हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस की भी बात कर रहे हैं और व्यक्ति के सामाजिक जीवन की भी बात कर रहे हैं। मनुस्मृति बहुत अन्य नामों से जाना जाता है, जैसे कोड ऑफ मनु या फिर मानव धर्मशास्त्र इत्यादियों के नाम से जाना जाता है। अगर हम मनु को अगर हम टाइम लोकेट करने की कोशिश करें, टाइम समय से बांधने, समय में अगर ढूँढने की कोशिश करें तो आज 2023 चल रहा है, इससे लगभग चौथी या पांचवी ईस्वी के आसपास, फिफ्थ या four B C E, before common era, ठीक है, इससे यहाँ पे हम लोकेट कर सकते हैं। और हमेशा जिसे जैसे मैंने शुरू में ही बोला है कि मनु एक व्यक्ति का नाम भी हो सकता है और एक परंपरा का नाम भी हो सकता है।
आगे देखते हैं, मनुस्मृति जो हमारा एंशिएंट टाइम है, जो अतीत है, जो प्राचीन है, उसके बारे में हमारे सामाजिक, न्यायिक और राजनीतिक जीवन के बारे में प्रचुर जानकारी देती है। इससे अच्छी टेक्स्ट नहीं हो सकती हमारे अतीत या प्राचीन समय को समझने के लिए। और क्या है, इसमें जीवन के विभिन्न चरणों, देखिए जीवन जैसे कि आगे हम देखेंगे कि व्यक्ति के चार आश्रम होते हैं, गृहस्थ होता है, बाल्य होता है, वानप्रस्थ होता है। ये सब आश्रमों में दिशा निर्देश व्यक्तियों को और विभिन्न वर्णों को, जातियाँ जिसे कह सकते हैं आज मॉडर्न टाइम में, वर्णों के लिए दिशा निर्देश और कर्तव्य शामिल है। इन सब के बारे में हमें मनुस्मृति में मिलता है जानकारी। मनुस्मृति जो भारतीय कानून है, जो प्राचीन भारतीय कानून था या हिंदू कानून था, उसमें एक महत्वपूर्ण आयाम दिखती है। देखिए, कभी भी जब राजा महाराजा कहीं पे फंस जाते थे तो वो रेफरेंस स्मृतियों से लेते थे कि इसमें मनु ने क्या कहा है ऐसी परिस्थितियों में, इसी परिस्थितियों में नारद ने क्या कहा है, याज्ञवल्क्य ने क्या कहा है। तो ये एक जो मनुस्मृति है वो हिंदू समाज में एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है और हिंदू समाज की सभ्यता के मापदंडों को दर्शाती है। अब देखिए, जो मनु का जो योगदान है वो महत्वपूर्ण है। मनु एक पवित्रता की बात करते हैं कि जीवन में पवित्रता कैसे आएगी। दूसरा, हमें जो क्रिमिनल है, अपराधी है, अपराधी जो है उनको कैसे हमें, एक सेकेंड, अपराधियों से कैसे हमें लड़ना है, कैसे उनको दंड देना है, कैसे नियम कानून स्थापित करने हैं, कैसा एक, एक ऐसी सोसाइटी क्रिएट करनी है जो सस्टेन कर सके, आगे अपने स्वरूप में चल सके, स्थायित्व हो, बार बार मार दंगा लूट फसाद ना हो, स्थायी हो, कंटिन्यूअस चलने वाली सोसाइटी क्रिएट कर दे में हमें मनु के योगदान की जो मनुस्मृति है उसमें हमें ये सब देखने को मिलता है। आगे हम देखें जो तो धर्मशास्त्र है वो हिंदू राजनीतिक विचारों में केंद्र में है, एकदम प्रमुख है। जो भारतीय राजनीतिक, अर्थशास्त्र और घरेलू मामले में धर्म, कानून, संस्कृति सहित जीवन के विभिन्न पहलुओं को नियंत्रित करते हैं।
ये व्यक्ति के जितने भी जीव परिप्रेक्ष्य हैं, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो आर्थिक या अर्थशास्त्र से संबंधित हो, घरेलू मामले, धर्म से आधार, धर्म से संबंधित, कानून और संस्कृति से संबंधित सभी पहलुओं को नियंत्रित करने की बात करता है। वह वेद में पाए जाने वाले शाश्वत और अपर्णीय, अपरिवर्तनीय धर्म की शिक्षा देते हैं। ये जो ग्रंथ है जितने भी धर्मशास्त्र से संबंधित है, वो है हमें अच्छे आचरण, कानून की प्रक्रियाओं और तपस्याओं के लिए संक्षिप्त दिशा निर्देश प्रदान करती हैं। और ये जो धर्मशास्त्र हैं, इनका प्रमुख उद्देश्य यही है कि समाज में हर कोई धर्म के अनुसार अपना जीवन व्यतीत करे। और ऐसा माना जाता है कि जो मनु का जो मनुस्मृति है या मानव धर्मशास्त्र है, वो स्वयं मनु को ब्रह्मा ने वर्णित किया था। और मनु ने जो सप्त ऋषि है हमारे, उनको जिसमें भृगु है, उनको इसका ज्ञान दिया। अब हमें यह समझना है कि जितने भी धर्मशास्त्र हैं, उनका एक तो मेन पॉइंट यह है कि वो देवीय उत्पत्ति की बात करते हैं। देवीय उत्पत्ति मतलब डिवाइन से संबंधित करते हैं ये। ये कुछ देवीय है जो ईश्वरीय है उसके बारे में बात करते हैं, या फिर उनकी जो स्वीकृति है वो कहाँ से उनको प्राप्त हो रही है, देवीय। आगे देखिए, अनेक प्रकार की स्मृतियां हैं। अठारह धर्म शास्त्रों में से जो मनु की स्मृति है वो सबसे प्रमुख है और सबसे पहली मानी गई है। और ये इस टाइम की है जहां पे ब्राह्मण परंपरा कई हद तक जो श्रावणिक परंपरा है उससे प्रभावित हो रही थी और खतरे में थी। दूसरा, अगर हम मॉडर्न टाइम में देखें तो ब्रिटिश हो गए, महिलावादी हो गई, समाज सुधारक हो गए, इन सबने मानव या फिर मनुस्मृति की आलोचना करी है। ठीक है, उन सब के बावजूद मनु स्मृति महत्वपूर्ण राज्य कैसे कार्य करे, अपनी सेवाओं पर निर्वाह कैसे करे, उन सबका ज्ञान या फिर सिद्धांत प्रस्तुत करती है। और ये इसलिए है कि मनु का कार्य महत्व इसलिए भी रखता है कि क्योंकि यह वेदों पर आधारित है। वो हमेशा जितनी भी स्मृतियां हैं वो अपना सोर्स, जो अपनी जो सिद्धांत है वो कहाँ से ले रही है, वेदों से ले रही है। मगर यहाँ पे ये याद रखना है कि वेद में कहीं पर भी कहीं पर भी वर्ण का जिक्र नहीं है, किसी भी प्रकार की वर्ण व्यवस्था का जिक्र नहीं है। और अगर हम उपनिषद की बात करें तो उपनिषद में केवल दो ही वर्ण हैं, एक ब्राह्मण और एक क्षत्रिय।
आगे हम देखें, अगर हम इसको समराइज करें, जैसे कि आपको लिखना भी होगा एग्जाम में, तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि मनु के योगदान ने प्राचीन भारतीय राजनीतिक और प्रशासनिक विचारों किस को समृद्ध किया है। ठीक है, मनुस्मृति सबसे पुरानी और प्रसिद्ध स्मृति हिंदू कानून पर एक आधिकारिक कार्यों के रूप में कार्य करती है। यहाँ पे देखिए अथॉरिटेटिव है ये, आधिकारिक रूप से, आधिकारिक कार्य के रूप से कार्य करती है और अपने काल के दौरान सामाजिक, जो प्राचीन है, सामाजिक, न्यायिक और राजनीतिक जीवन में अंतर्दृष्टि प्रदान करती है या फिर जानकारी देती है। यह हिंदू समाज और सभ्यता के सामान्य स्वरूप को प्रस्तुत करते हुए जीवन के विभिन्न चरणों में विभिन्न जाति या वर्ण कह सकते हैं कि सामाजिक दायित्वों, जितने भी वर्ण हैं उनके सामाजिक दायित्व, कर्तव्यों का वर्णन करता है। मनु के कार्य ने सामाजिक राजनीतिक संस्थानों को पवित्रता और स्थायित्व प्रदान किया और नागरिक और आपराधिक कानून की पहली संहिता स्थापित की। तो ये कह सकते हैं कि आपराधिक, जैसे कि मैंने बताया आज के टाइम पे तो इंडियन पीनल कोड है, भारतीय दंड संहिता या आचार दंड संहिता, उस समय को जो मनु है उन्होंने सबसे पहले कानून और आपराधिक संहिता उपलब्ध कराई या फिर सिद्धांत दिए। आगे हम बात करें, मनुस्मृति एक आदर्श समाज और मानवीय आचरण की रूपरेखा प्रस्तुत करती है ताकि व्यवस्था और ईश्वर केंद्रीय जीवन की स्थापना की जा सके। यह सामाजिक वर्ग, कर्तव्यों और जिम्मेदारियों के आधार पर व्यक्तिगत व्यवहार को नियंत्रित करने वाले कई कानूनों को प्रस्तुत करता है। और सेम यही पैराग्राफ आपने लिखना है अपने कंक्लूजन में भी। Manusmriti outlines an ideal society and human conduct to establish order and a divine centered life. कितना ब्यूटीफुल लाइन है, इसको आपको लिखना है अपने आंसर में। अब आगे हम बात करें तो जो ये जो स्मृतियां इनमें जो कानून है, इससे क्या करना है कि अनुशासन स्थापित करना है। पहली विशेषता डिस, डिसिप्लिन को इंस्टिल करना है। दूसरा, शासकों को वैध आचरण लागू करने के लिए आधार प्रदान करना है कि शासक जो है, जो रूलर्स हैं, उनको प्रिंसिपल्स प्रोवाइड कराने की कैसे एक लॉफुल कंडक्ट होगा।
शासकों को वैध आचरण लागू करने के लिए आधार प्रदान करना, एक तरह से रेफरेंस पॉइंट है ये कि किस तरीके से शासन करा जाए, क्या शास्त्र बोलते हैं इस परिस्थिति के लिए, और व्यक्तियों द्वारा अनिवार्य कर्तव्यों के पालन के माध्यम से एक धर्मी और व्यवस्थित दुनिया सुनिश्चित करना। दूसरा यह है कि जो स्मृतियां हैं ये एक स्थिति को समझती है कि अगर कोई प्रभावकारी राजा नहीं होगा तो मत्स्य न्याय वाला परिस्थिति आ सकता है, मत्स्य न्याय वाली परिस्थिति आ सकती है। तो कानून को प्रभावी रूप से लागू करना, शक्ति का वितरण ठीक स्वरूप से करना और राजा की जिम्मेदारी एक संरक्षण के रूप में बोध कराना इत्यादि पर सलाह या फिर सिद्धांत देने का कार्य करना। आगे हम देखते हैं तो मनुस्मृति क्या कर रही है। मनुस्मृति उस प्रति, अ, उस समय के कालखंड के अनुसार अपने सिद्धांतों को प्रस्तुत करती है। और आज की जो सामाजिक जीवन में या फिर आज का जो समकालीन जो समय है, हो सकता है कि वो मूल्य आज उस स्वरूप में, अ, प्रभावित ना हो, एकदम क्रियान्वित ना हो, क्योंकि वो टाइम पीरियड अलग था जिसमें मनुष्य के द्वारा कार्य किया जाता है। आज के टाइम पे मनी, म-, मशीनों से कार्य किया जाता है। तो वो, वो समय वो अलग था जहां पे मनुस्मृति अपने सिद्धांतों को प्रस्तुत कर रही है, राजा को देवीय अधिकार प्रदान कर रही है कि राज शासन करने का इत्यादि, और ब्राह्मणों को एक उच्च स्थान पे रख रही है और शूद्रों को निम्न स्थान पे रख रही है। तो वो हायरार्की, वो स्ट्रक्चर अलग था। आज के टाइम पे भी हायरार्की है मगर अलग स्वरूप में है। मेरिट के हिसा-, हिसाब से हायरार्की है, टैलेंट के हिसाब से हायरार्की है।
B B B H.
आगे हम अगली विशेषता पे चलते हैं तो मनुस्मृति क्या करती है, एक पैटर्नलिस्टिक, एक पितृ स-, सत्तात्मक समाज की संकल्पना करती है, एक पारिवारिक संरचना को बढ़ावा देती है। ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है लिखने के लिए। पुरुषों को अधिकार प्रदान करती है और महिलाओं को उनके यौन विकल्पों में अविश्वास व्यक्त करते हुए अधीनस्थ भूमिका सौंपती है। उनकी बॉडी के हिसाब से उनके कार्य को निर्धारित करती है।
वहीं पे दूसरी ओर देखिए कि जो टेक्स्ट है, जो पुस्तक है, उसमें क्या है, पुरुषों द्वारा अपने परिवार के बाहर की महिलाओं, बाहर महिलाओं की सुरक्षा, कि महिलाओं की सुरक्षा करनी है बाहर वालों से। दूसरा क्या है, उनके साथ एक आचार सम्मान पूर्वक व्यवहार की आग्रह करता है। जैसे मैंने शुरुआत में ही बोला था, यत्र नारी पूजनते रमनते तस्य देवता, जहां पर महिलाओं का सम्मान होता है वहीं पे देवताओं का वास होता है। इस पर जोर देती है और प्रोटेक्ट करने की बात करती है, क्योंकि मनु ने शुरू में ही यौन के हिसाब से, उनके लिंग के हिसाब से उन्हें कमजोर ठहरा दिया है कि महिलाएं कमजोर है, उनका संरक्षण करना जरूरी है, पुरुष की जिम्मेदारी है कि उनको बचाएं
Ten, one, one, one.
इत्यादि। और कई हद तक अंग्रेजों के टाइम तक मनुस्मृति का एक इम्पोर्टेंट रोल था कि वो पारिवारिक मामले, जितने भी उत्तरदायित्व, उत्तराधिकार की जितनी भी समस्याएं हैं कि पिता के बाद कौन, किसका शासन काम, किसकी संपत्ति होगी, उन सब पे हल करना मनुस्मृति के सिद्धांतों से किया जाता था या मनुस्मृति के द्वारा किया जाता था। अब अगर हम बात करें मनुस्मृति की, तो ये अगर हम इसको समरी में बांधने की कोशिश करें तो सबसे पहला तो ये है कि ये देवीय उत्पत्ति की बात करता है, सबसे पहला विशेषता। दूसरी, आधिकारिक, कि हिंदू समाज में एक आधा आधिकारिक रूप से प्रयोग करने वाली पुस्तकों में से एक है। जितने भी मूल्य हैं, जितने भी व्यवहार है, आचरण है, वो मनुस्मृति से आ रहा है।
N.
तीसरा, एक आदर्श समाज की कैसे परिकल्पना करी जाए जो के ईश्वर केंद्रीय हो, उसकी बात करता है। चौथा, एक धर्मी कैसे बना जाए स्वधर्म का पालन करते हुए, स्वधर्म ये शब्द लिख लीजिए, स्वधर्म। पांचवा, ये वह बात करता है कि अगर राजा नहीं होगा, एक जिम्मेदार शासक नहीं होगा, तो क्या है, किस प्रकार की व्यवस्था आएगी, मत्स्य न्याय की जैसी व्यवस्था आएगी जिसमें किसी का भी पालन पोषण नहीं हो सकता है, हर किसी के जीवन की संकट बना रहेगा हर किसी व्यक्ति का। छठा छठा जो है वो पितरात्मक समाज की बात करता है। जो छठा जो समरी हम बता सकते हैं, एक पितरात्मक समाज की बात करता है। सातवां, महिलाओं को नियंत्रण करने की बात करता है। वहीं पे वही दूसरी ओर एक सम्मानजनक व्यवहार की भी आग्रह करता है मनुस्मृति।
आठवां, किस प्रकार से लेन देन, किस प्रकार से उत्तरदायित्ववादी, किस तरीके से प्रॉपर्टी का ट्रांसफर हुआ इत्यादि पर भी बात करता है। वह सिद्धांत या अपने विकल्प प्रस्तुत करता है। एक बार दोबारा से इस चीज को देख लीजिए कि देखिए मनु को सबसे पहला प्राचीन शिक्षकों में से एक माना जाता है, ठीक है। दूसरा क्या है कि जो मनुस्मृति है वो ऐसा माना गया है कि जो ब्रह्मा ने ही उन्हें सुनाई थी, और मनु से फिर जो दस महामुनि हुए हैं या सप्त ऋषि हुए हैं उनको ये कानून सुनाया गया या दिया गया कि विश्व का कल्याण एक व्यवस्थित समाज स्थापित करने के लिए। और आगे देखिए, एक और व्यापक रूप से प्रचलित धारणा यह है कि मनु को यह नियम भगवान ब्रह्मा निर्माता से प्राप्त हुए हैं, जो पाठ के देवीय लेखक होने के सुझाव देते हैं कि ये बोलते हैं कि नहीं ये डिवाइन है, मगर इसको लिखा किसने है? मनु ने लिखा है। ब्रह्मा ने सुनाया है, इनको दिया है और मनु ने इनको लिखा है।